अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम असद है और ये सी, c programming language का लेसन नंबर 12 है और इस लेसन में मैं आपके साथ switch statements को डिस्कस करूंगा। लास्ट लेसन में हम लोगों ने इफ एल्स स्टेटमेंट्स को डिस्कस किया था। तो जिस तरह से इफ एल्स स्टेटमेंट्स हमें कंडीशनल कंट्रोल देती हैं लैंग्वेज के अंदर रहते हुए, इसी तरह जो switch statements हैं ये भी हमें कंडीशनल कंट्रोल देती हैं। दोनों में थोड़े से डिफरेंसेस हैं, तो आप, आ, आप मेक श्योर कर लें अगर आप ये वीडियो लेसन देख रहे हैं तो इससे पहले आप लेसन नंबर 11 या बाकी के लेसन सारे के सारे देख चुके हों। उसके लिए मैं अपने पास जो, आ, जो मेरा कोड ब्लॉक है उसको मैं ओपन कर लेता हूँ। आ, ये गलत जगह पे क्लिक कर गया। Code blocks, code blocks open कर लेने के बाद मैं यहाँ पे एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करता हूँ और ये मेरा सी का प्रोजेक्ट है इसलिए मैंने सी को चूज़ किया। प्रोजेक्ट का नाम मैंने स्विच रख दिया, फिनिश। जो सी की फाइल है मैंने उसको सिलेक्ट किया। उसको सिलेक्ट कर लेने के बाद अब आते हैं एग्जाम्पल की तरफ। ओके, तो switch statement का सिंटैक्स क्या होता है? सबसे पहले इसका सिंटैक्स देख लेते हैं। स्विच करली ब्रेसेस। अच्छा, यहाँ पे मैं एक आपको और बात बताता चलूं, बहुत सारे लोग जब सी या सी प्लस प्लस में काम कर रहे होते हैं तो वो ब्रैकेट्स इस तरह से इस्तेमाल करते हैं, यानी कि ओपनिंग ब्रैकेट नीचे ले आते हैं और क्लोजिंग तो ऑलरेडी नीचे आ रही होती है। लेकिन मुझे आदत है इस तरह से काम करने की। जो ओपनिंग ब्रैकेट है मैं ऊपर इंस्ट्रक्शन के साथ लिखता हूँ। इसमें कोई मतलब कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आप ये वाला स्टाइल चूज़ करें या आप कोई दूसरा वाला स्टाइल चूज़ करें। मुझे इसकी आदत है, नॉर्मली मैं यही यूज़ करता हूँ और ये स्टाइल जो मैंने ऊपर यूज़ किया मैं ये वाला इस्तेमाल नहीं करता, इसको भी मैं ऐसे ही कर देता हूँ। अगर आप ये समझेंगे इसमें कोई गलत बात है, कोई बैड प्रैक्टिसेस वाली बात आ जाती है, तो ऐसी कोई बात नहीं। ओके, तो स्विच में जिस वेरिएबल को हम टेस्ट करना चाहते हैं, जिस पे कंडीशन लगा रहे होते हैं, यहाँ पे वो वेरिएबल आता है इस पार्ट में। यहाँ पे वो वेरिएबल लिखते हैं और इसके बाद फिर कुछ केसेस आ जाते हैं, केस वन और उसके बाद इसी तरह से केस टू, केस थ्री और उसके बाद डिफ़ॉल्ट।
ओके, तो यहाँ पे आप एक चीज़ नोट करें, अगर इसको आप कंपेयर करते हैं इफ एल्स स्टेटमेंट्स के साथ तो हमेशा एक चीज़ याद रखें, अगर आप switch statement की बात करते हैं तो इसमें और इफ एल्स स्टेटमेंट्स में थोड़े से डिफरेंसेस डिफरेंसेस आ सकते हैं, आ जाते हैं। यानी फॉर एग्जांपल अगर आप इफ एल्स स्टेटमेंट्स में काम कर रहे हैं और आप अगर कोई काफ़ी लंबा चौड़ा कंपैरिजन करना चाह रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप x की वैल्यू को भी चेक करना चाह रहे हैं, आप y की वैल्यू को भी चेक करना चाह रहे हैं, आप z की वैल्यू को भी चेक करना चाह रहे हैं, तो हमारे पास तीन तरह के वेरिएबल आ गए, x, y एंड z। यहाँ पे आप देखें, यहाँ पे सिंगल वेरिएबल की बात हो रही है। जो स्विच वाली स्टेटमेंट है ये जो काम करती है, जब ये केसेस लगाती है, कंडीशंस लगाती है, एक सिंगल वेरिएबल पे लगा रही होती है। यानी मेरे कहने का मतलब क्या था, जो बात मैंने भी कुछ देर पहले इस स्टेटमेंट को लेकर की थी, मैंने ये कुछ इस तरह से कहा था, int x equals to 10, int y equals to 20, int z equals to 30। ये x y z में कुछ वैल्यूज पड़ेंगे। तो मैं यहाँ पे कंडीशन इफ में जाकर सब पे लगा सकता हूँ अगर मेरी रिक्वायरमेंट ऐसी है। मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ if x is equal equals to 10 and y is equal equals to 20 and z is equal equals to 30। तो ये जो मैंने काम यहाँ पे किया, एक लंबी सी कंडीशन बना दी जिसमें मल्टीपल वेरिएबल्स आ रहे हैं। ये काम स्विच के साथ नहीं किया जा सकता। काफी सारे लोगों को इसका पता नहीं होता, कंफ्यूज रहते हैं कि स्विच को उन्होंने कब यूज करना है और उन्होंने इफ एल्स स्टेटमेंट्स को कब यूज करना है। फर्दर मोर अगर आप इफ एल्स स्टेटमेंट्स पे आते हैं तो आपका कोड काफी कॉम्प्लेक्स हो सकता है, यानी आप नेस्टेड इफ एल्स स्टेटमेंट्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नेस्टेड स्टेटमेंट्स क्या होती हैं? इफ की स्टेटमेंट, इफ की स्टेटमेंट के अंदर कुछ और इफ एल्स की स्टेटमेंट्स आ गए। अगर कोई एल्स की स्टेटमेंट है उसके अंदर भी कुछ और इफ एल्स की स्टेटमेंट्स आ गए। इन्हें नेस्टेड स्टेटमेंट्स कहते हैं। और यहाँ पे मैं लिखता हूँ इफ, लेट सपोज मैं फिर लिख देता हूँ x is less than और इक्वल टू 10, और इसके अंदर जाके मैं फर्दर लिख देता हूँ if y is less than और इक्वल टू 20। तो ये देखें, एक ये बाहर वाली कंडीशन है, उसके बाद एक ये इंटरनल है और एक ये मोस्ट इंटरनल है, इसके तीन लेवल बन गए। तो ये कंडीशंस एब्सोल्युटली वैलिड है। तो यहाँ पे अगर आप इस तरह से काम कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा सारी कंडीशंस लग गई हैं, देयर इज अ चांस कि जो आपका कोड है वो ज़्यादा रीडेबल नहीं रहेगा। लेकिन अगर आप switch statement में आते हैं तो switch statement इन तमाम चीज़ों को काफ़ी सिंपल कर देती है। अगर आप मेरी बात करते हैं तो मैं ज़्यादातर इफ, इफ एल्स स्टेटमेंट्स का यूज़ करता हूँ, स्विच, स्विच का स्टेटमेंट मैं कम करता हूँ। लेकिन अगर कंपैरिजन किया जाए तो जो switch statement है वो ज़्यादा रीडेबल रहती है। वो ज़्यादा रीडेबल कैसी रहती है? क्योंकि बहुत कम जगहों पे आप देखेंगे ये जो नेस्टिंग वाला मैंने काम किया हुआ है, नेस्टेड कंडीशंस वाला काम।
अगर आप स्विच में जाएंगे वहां पे आप विदाउट नेस्टेड काम करेंगे, इस तरह की स्टेटमेंट्स आप नहीं लिखेंगे। वैसे आप लिख सकते हैं, वो वैलिड है, वो काम भी करेगा, सब कुछ करेगा, लेकिन वैसा काम किया हुआ आपको नजर नहीं आएगा। चलें, जो स्विच वाला पार्ट है आप इस पे आ जाते हैं। यहाँ पे मैं एक वेरिएबल डिक्लेयर करता हूँ, इंट var इक्वल्स टू, बल्कि num कर लेता हूँ, num इक्वल्स टू 25। अब इसकी एग्जीक्यूशन कैसे होती है? लेट सपोज नीचे मैं कुछ वैल्यूज चेंज कर देता हूँ। अब ये जो मैंने 1 2 3 लिखा है ये कोई किसी तरह का सीक्वेंस नहीं है, ये इस वेरिएबल की वैल्यू की बात हो रही है। इस वेरिएबल को रिप्लेस करना पड़ेगा जिसको मैं टेस्ट करना चाह रहा हूँ, जिस पे मैं स्विच, switch statement अप्लाई करना चाह रहा हूँ, वो नम है। असल में नम में वैल्यू क्या पड़ी हुई है 25, और नीचे जो केस है, अब केस के आगे जो वैल्यू लिखी हुई होती है ये वो वैल्यू है जो हम वेरिएबल के अंदर एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं। यानी फॉर एग्जांपल अगर नम के अंदर 3 पड़ा हुआ होता इंस्टेड ऑफ 25 तो केस नंबर 3 एग्जीक्यूट होता। अगर यहाँ पे मैं लिख देता हूँ केस 25, तो इस टाइम पे मेरे पास ये 25 लिखा हुआ आ रहा है जो कि वेरिएबल को मैंने असाइन किया हुआ है, तो नम के अंदर 25 पड़ा है, तो इस केस में 25 वाला केस एग्जीक्यूट होगा। चलें एक काम करते हैं, यहाँ पे साथ साथ कुछ मैसेजेस भी डिस्प्ले करवा लेते हैं। प्रिंटफ, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ केस 1, इस लाइन को कॉपी करता हूँ और एक चीज याद रखें, जो मैंने यहाँ पे डिफॉल्ट के नाम से कीवर्ड यूज किया हुआ है, डिफॉल्ट वाला जो केस है ये बिल्कुल एल्स की तरह काम करता है, लेकिन फिर भी कुछ डिफरेंसेस हैं, वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ, अभी आपको नजर आ जाएंगे। 2 3 25 डिफॉल्ट। अगर मैं इस कोड को एग्जीक्यूट करता हूं, ऊपर वाला कोड कमेंट करने की जरूरत नहीं है। अगर मैं इस कोड को एग्जीक्यूट करता हूं, प्रोग्राम मैंने रन किया, तो रन करने के बाद देखिए मेरे पास आउटपुट क्या आई। आ, मुझे चाहिए मैं लाइन ब्रेक भी यूज कर लूं ताकि जो रिजल्ट मेरे पास आए थोड़ा सा रीडेबल हो।
प्रोग्राम को फिर से रन करता हूँ, ये देखें। केस 25 डिफ़ॉल्ट। अब यहाँ पे नोट करें इसकी एग्जीक्यूशन कैसे हुई। जैसे ही केस नंबर 25 एग्जीक्यूट हुआ, जो आगे आने वाली कंडीशंस हैं वो सारी की सारी सेटिस्फाई हो गई। उनको सेटिस्फाई कंसिडर कर लिया, उनको सेटिस्फाइड कंडीशंस कंसिडर कर लिया गया। अब लेट सपोज़ 25 की जगह मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वन। अब क्या होगा? केस वन मैच करेगा, ये जैसे ही मैच हो जाएगा तो फॉलोइंग केसेस सारे के सारे ट्रू हो जाएँगे इंक्लूडिंग डिफ़ॉल्ट। ये सारे के सारे केसेस ट्रू कंसिडर कर लिए जाएँगे। ये देखें, केस वन, टू, थ्री, twenty five, default. अब इस तरह से इफ़ वाली स्टेटमेंट्स में नहीं होता। अगर आप सिंगल इफ़ वाली स्टेटमेंट्स भी यूज़ कर लेते हैं और आप डिफरेंट वैल्यूज़ को चेक कर रहे होते हैं, यानी if equals to one, if equals to two, if if condition में आपने चेक किया if num equals to three, if num equals to two, if num equals to one, उनमें से कोई एक स्पेसिफिक कंडीशन ट्रू होगी। हालाँकि चेक सारी की सारी होंगी, लेकिन कोई एक स्पेसिफिक कंडीशन ट्रू होगी। अब यहाँ पे तो एक रिजल्ट अजीबो गरीब आ रहा है। आप यहाँ पे कह सकते हैं कि ये किस तरह का रिजल्ट है, मैं इसको कैसे इस्तेमाल करूँगा। इसको इस्तेमाल करने के काबिल बनाया जा सकता है। इसको बनाने का तरीकाकार ये है कि आप ब्रेक का कीवर्ड यूज कर लें। अब ब्रेक का कीवर्ड यूज करने के बाद क्या होगा? ब्रेक का कीवर्ड यूज करने के बाद, जैसे मैंने पिछली पिछले लेसन में मैंने एग्जांपल की थी एल्स इफ वाली, if else if and else वाली एग्जांपल की थी। अब ये सेम उसी तरह से बिहेव करेगा। अब इसकी देखते हैं एग्जीक्यूशन कैसे होती है। इसको भी ब्रेक कर देता हूँ। अब अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ तो नम की वैल्यू चेक होगी, केस वन की वैल्यू मैच कर गई, प्रिंट एफ ये वाला मैसेज प्रिंट हो जाएगा और ब्रेक ब्रेक के साथ जो स्विच की बॉडी है, जो कि यहाँ से करली ब्रेस से स्टार्ट हो रही है, नीचे जाके एंड हो रही है, इससे बाहर आ जाऊँगा। एग्जीक्यूशन लाइन नंबर 45 पे आ जाएगी। यहाँ पे मैं मैसेज लिख देता हूँ, print F line number 45 after switch. अगर अब मैं प्रोग्राम रन करता हूँ तो ये देखिए, जो फर्स्ट वाला केस है वो ट्रू हुआ क्योंकि नम की वैल्यू ट्रू वन थी, और उसके बाद एग्जीक्यूशन जंप कर गई। कहाँ पे? लूप की, लूप कह रहा हूँ, स्विच की बॉडी ब्रेक कर गई। वो ब्रेक कर जाने के बाद एग्जीक्यूशन लाइन नंबर 45 पे आ गई और ये मैसेज डिस्प्ले हो गया।
इसी तरह से अब मैं कोई अगर दूसरी वैल्यू देके चेक करता हूँ, फॉर एग्जांपल मैंने 25 असाइन कर दिया नम को, और अगर अब 25 के साथ मैं इसको एग्जीक्यूट करवाता हूँ तो जो 25 वाला केस है ये ट्रू हो जाएगा, और ट्रू हो जाने के बाद ब्रेक वाला, ब्रेक वाली जो स्टेटमेंट है ये एग्जीक्यूट होगी। जैसे ही एग्जीक्यूट होगी जो स्विच, स्विच की जो बॉडी है ये ब्रेक हो जाएगी। मैं स्विच की बॉडी से बाहर आ जाऊंगा। रन, रन करने के बाद ये देखें केस 25 और लाइन नंबर 45 आफ्टर स्विच। फर्दरमोर जैसे मैंने पहले बताया, यहाँ पे आप इफ एल्स स्टेटमेंट्स लगा सकते हैं इसके अंदर, मतलब नेस्टेड इफ एल्स स्टेटमेंट्स लगा सकते हैं। आप यहाँ पे स्विच भी यूज कर सकते हैं, यानी कि स्विच की भी नेस्टेड कंडीशंस लगा सकते हैं। लेकिन जब भी आप स्विच में काम करते हैं, आप इस तरह का काम हुआ वो बहुत कम देखेंगे। स्विच को इस तरह से इस्तेमाल नहीं किया जाता। ये काम तो करेगा, ये वाला पार्ट काम तो करेगा, लेकिन स्विच को इस तरह से इस्तेमाल नहीं किया जाता। और एक और चीज़ मैंने शुरू में स्टार्ट में डिफाइन आपको बता दी थी, वो क्या था कि जब भी आप स्विच यूज़ कर रहे होते हैं, आप एक से ज़्यादा वेरिएबल्स को टेस्ट नहीं कर सकते हैं, किसी एक से ज़्यादा वेरिएबल पे कंडीशन नहीं लगा सकते। तो मेरे, मेरे ख्याल में आज के लिए इतना काफ़ी है। और अगर आप कंफ्यूज रहते हैं तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लें, फेसबुक पे मैंने ग्रुप बनाया हुआ है। अगर आप उसके साथ साथ जो यूट्यूब का चैनल है आप उसको भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं जैसे जैसे वीडियोस अपलोड करूं आपके पास अपडेट्स आती रहे। तो इंशाल्लाह जो नेक्स्ट लेसन है अब उसमें मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।